श्रीत का आज का आखरी दिन है और आखरी दिन में क्या होगा ये तो अभी पता चलेगा क्योंकि सदन शुरू है लेकिन पूरे श्रीत सत्र दोज़ा तेईस ने महराश्ट को खासकर वेधग को क्या दिया है क्या बताओ देखे यह श्रीत कालिन सत्र जो महराश्ट का नाकपुर में हुआ आज उसका अंतिम दिवस है मैं तो यही मानता हूँ कि यह सरकार को विधर्ब के प्रति कोई लगाव नहीं है विधर्ब के भावनाओं से, विधर्ब के विकाज से, विधर्ब के प्रगति के साथ, विधर्ब के युवा और किसानों के साथ नयाय देने की इनकी बिल्कुल भुमिका नहीं रही पूरा सत्र ऐसे प्ददति से चला है, इस प्रकार से चला है क्यूँ सत्र में ये प्रश्णों पर कोई आवाजी नहीं उट पाई ना उठाने दी गई है विरोधी पार्टी को बोलने भी नहीं दिया जाता कई बार, उनको रोक दिया जाता और आगे बड़ जिआ जाता तो इस प्रकार से जो रवया है, सरकार का वो रवया, ये लोक तंत्र के खिलाप है, मैं वीशितकालीन सत्र से उदासिन हूँ जिस तरह से आपने बताया कि विरोधोकों को बोलने का मौका नहीं दिया जाता, लेकिन सत्तापक्ष के कुछ विदायक है, उन्होंने कहा है कि विपक्ष के जो विदायक है, वो सदन में उपस्तिती ने रहते, कितनी संख्या उनकी है, ये भी उनका एक सवाल है यह है तो बात सरासर गलत है अभी भी आप सदन में देखेंगे तो विरोधी पार्टी के विधायक पुरी तरीके से वहाँ मौझूद है अद्धिक्ष चेहर से उनको बोलने भी नहीं देते हैं जा अगर उनका क्रम नहीं आएंगा वो अगर बिच में पॉइंट आफ इन्फ है और वो चल रहा है पुर्व मंत्री नीतिन राउत ने इस शी सत्र को लेकर नाराज गी जताई है कैमेरा परसन अजीत कुवर के साथ शितिजादेश मुख बीसीन नियूज नागपूर